हेलो गाईज कैसे हैं आप उमीद करता हूँ अप लोग बहुत बढ़िया होंगे तो आज हम रिवियू करने वाले हैं मारती सुजु की बलैनो डेल्टा वीरियंट का तो इसी का रिवियू करेंगे इस वीडियो में जानेंगे इसके फीचर्स और ओन रोड प्राइस के बारे में तो पूरा डीटेल रिवियू है 2021 में इसका क्या प्राइस है ये भी जानेंगे इस वीडियो में इसमें जो वेरियंट आते हैं वो जान ले है इसमें और फॉग लेंप कंपनी फिटेड नहीं आते आफ्टर मार्किट आप इसमें लगवा सकते हैं इसका मुनोगराम क्रोम प्रिंज के साथ दिया गया है और गिडिलों पे भी आपको क्रोम मिलेगा बात करेंगे वीलों की तो इसमें आपको 185, 65 आर 15 इंचिस के वील दिये गये हैं वील कवर गाड़ी के अंदर है ब्लैक वील मिलते हैं इसमें आपको सिल्वर वील कवर मिलते हैं अगर आप डेल्टा विरिंट लेते हैं सिग्मा विरिंट में आपको वील कवर नहीं मिलेंगे कंपनी फिटेड डेल्टा विरिंट से ह स्टार्ट होते हैं वील कबर अलफा वीरिंट लेते हैं तो इसमें आपको अलाय वील मिलते हैं अलफा और जीटा वेरिंट में आपको अलाय वील मिलेंगे यह साइट प्रोफाइल है गाड़ी की साइट प्रोफाइल से बहुत ही बढ़ी अलुक है गाड़ी का देखने में ब करेंगे प्रक्रम्न ने कसान की तो इसमें आपको वन-शेवंटी डियेंश मिलते हैं इस यहाँ पे मिलते हैं डोर हैंडल आपको बॉडी कलर दिया गया है यह रियर प्रोफाइल है गाड़ी की रियर प्रोफाइल से भी बहुत यह बड़ी अलुक है गाड़ी का देखने में रियर में आपको रूफ के ऊपर अपको इसमें और साथ में ही हाई मॉंट स्टॉप लेंप के बंपरों पे चार पार्किंग सेंसर मिलते हैं अगर हम सेफटी वीचर की बात करें रियर की बंपरों पे और दो रिफ्लेक्टर मिलेंगे चार पार्किंग सेंसर के साथ जिससे की गाड़ी पार्क करने में काफी आसानी होगी आपको यह दूसरी सैट की प्रोफाल है गाड मेटलिक तीसरा है रैड चौता है प्रेमियम सिल्वर मैटलिक और पांचवा है पैलर आर्टिक वाइड जो कलर आप देख रहे हैं पैलर आर्टिक वाइड कलर है गाड़ी का मत करेंगे सेफटी फीचर्स की तो इसमें आपको डूल एयर बैक दिये गए हैं एबियस विद इवीडी यानी ब्रेक असिस्ट चैल्ड सेफटी लॉक मिलेगा आपको रियर के दोनों डोरों पे चैल्ड सेफटी लॉक मिलता है और इंजन इमोबलाइजर सेंटर लॉकिंग दिये गए हैं स्पीड सेंसिंग आटो डॉल लॉक तो यह सारे सेफटी फीचर्स इसमें दिये गए हैं कंपने फीटेड जो मैंने आपको बताए 37 लीटर की फ्यूल टैंक कैपिसिटी दी गई है इसमें तो बहुत ही बढ़िया फ्यूल टैंक कैपिसिटी मिलती है आपको बात कर लेते हैं अब इसके प्राइस की दो इसका जो एक्शोर्म प्राइस है पहले वो जान लेते हैं एक्शोर्म प्राइस है इसका 6,56,500 इसका एक्शोर्म प्राइस है ओन रोड प्राइस की बात करें तो 7,37,999 इसका ओन रोड प्राइस है यह डेली का प्राइस है जो मै बूट स्पेस देख लेंगे कैसा बूट स्पेस मिलता है आपको इसमें तो इसमें आपको कि समन क्यारी करने के लिए हुग दिया गया है यह आपका स्पेर विल है जो कि आपको ब्लैक ही मिलता है और टायरों का साइज 15 इंचिस का मिलता है आपको इसमें पांचो टायर का साइज सेम है 349 लीटर का बूटी स्पेस मिलेगा अगर बूटी स्पेस की बात करें तो 349 लीटर का बूटी स्पेस मिलता है आपको इसमें चलते हैं आप रियर डोर के इंटीरियर में तो इसमें जी आगया है। रीए्ट के दोनों डोरों पर मिलता है। पावर विंडों कॉंटन फिनिश Gray फिनिश मिलेंगी। और बोटल लगने का स्पेश दिया गया है। आप we kay brewer् little मिलते हैं। इसमें आपकी गार्डी के वील कभ इन इसमें silver wheel cover मिलते हैं आपको इसमें rear sheet के head आपको adjust table दिये गये हैं अपनी height के recording adjust कर सकते हैं और यह वाला door भी आपको inside handle chrome पर दिये गये हैं grave niche, power window, grip assistant दिये गये हैं left, right में कुछ समन केदी करने के लिए होग भी दिया गया है यह आपका leg room है, तो leg room बहुत ही बढ़िया है leg room की problem नहीं मिलेगे आपको इस गाड़ी में 12 watt का charging socket भी इसमें दिया गया है rear passenger के लिए front sheet के head भी आपको adjust table दिये गये हैं यानि head rest आपको इसमें दिये गये हैं front sheet में भी आपको head rest मिलते हैं देखने को चलते हैं front door के interior में तो इसमें आपको देखे inside handle chrome पे दिये गये हैं और इसाथ में ही आपको cotton नीज दी गई है और चारो डोर इसमें पावर विंडूँ दिये गई हैं देखे आटो के साथ मिलते हैं साथ में ही lock unlock कर सकते हैं साइड mirror को fold कर सकते हैं मैं आपको करके दिखा देता हूं Side Mirror Fold Level भी है इसमें और Electrally Urgestable भी है, वो भी करके मैं आपको दिखा देता हूं दीखिए यह Urgestable और Fold Level दोनो फीचर aanपको दिये गये हैं Side Mirror को आप prett double rises भी कर सकते हैं गाड़ी में बैठ के असानी से और फोल्ड भी कर सकते हैं दोनों फीचर्स मिलते हैं आपको इसमें और इसमें आपको राइट साइड में इस इवेंट्स हैटलाइट लेवलिंगे सुचिस दिये गया है राइट साइड में ही कुछ स्पेस मिल जाएगा समान करी करने के लिए थोड़ा बहुत आप रख सकते हैं इसमें चोटा मोटा समान और यह आपका ड्राइवर्ड सीट देख रहे हैं जो की ओनली बैक अड्जेस्ट मिलती हाइट अपको इसमें बात करेंगे अब स्टेरिंग वील की तो इसमें आपको ऐसारे से एयरवेक दिया गया है और यहांडियो कंट्रोल मिल जाएंगे स पोनी कंट्रोल्स ब्लुटूथ कनेट कर सकते हैं फोन उठा सकते हैं डिस कनेट कर सकते हैं और इसमें आपको ऐसारे से एयरवेक असका मुनोग्राम क्रोम फिन्स के साथ दिया गया है तो इसमें के अपने हैट के कोडिंग अड्जेस्ट कर सकते हैं आप स्टेरिंग वील क टमपरेचर बताएगा क्लॉक बताएगा किलोमीटर बीच में शो हो जाएगा जो छोटी ची डिजिटल लिस्प्ले दी गई आपको सारी इन्फोर्मेशन मिल जाएगी कुछ वार्निंग लाइट भी इसमें दी गई है की देख लेते हैं तो दोनों की आपको इसमें रिमोट क आपने काड़े को असानी से इसमें बात करेंगे अब इन्फोर्मेशन मिलता है इसमें आप सीडि प्ले नहीं कर सकतें सिदी प्ले करने का ओप्शन नहीं मिलेगा आपको जीटा और में मिलता है इसमें आपको टॉस्म बीटन इन्फोटैंमें सिस्टम दिया दिया गया हैWe are white area और झांड बाना के अपको डेलटा किस दिया गया है जयाता है तो इसमें आपदिए इसी दिया गया है देखिए आटो इसी मिलता है आपको सिल्वर फिनिश के साथ और इसमें आपको नीचे आएंगे तो यहां पर 12 बॉट का चार्डिंग सौकिट दिया गया है और यूस्बी ऑक्स के भी ऑप्शन दिये गया है देखिए मोबाल क्नेट करके मन पसंद के गाने सकते हैं यहां पर कुछ स्पेस मिल जागा कंसॉल पर गेर लिवर फाइफ और बंडिवर्स के साथ दिया गया है एंडबर क्लिवर क्रॉम फिनिश के साथ दिया गया इसमें और एक ऐसारे सेयर बैग और मिलेगा को ट्राइवर्स साइड यह आपका गलोब बॉक्स है जो ब गया है साथ में स्पीकर बिलता है आपको इसमें और फ्रेंट में आपको सनवाइजर दिया गया है और रिडिंग लैंप आई रवीम डे नाइट दिया गया है इसमें को ड्राइवर्स साइड सर्वाइजर वनेटरी मिरियर के साथ दिया गया है गरीप असिस्टेंट तो इ गए हम इंजन रूम में ही मिलता है आपको इसमें बात करेंगे इंजन की तो इसमें आपको 1197 CC का इंजन दिया गया है पैट्रोल इंजन है ये बात करेंगे पावर की तो इसमें आपको 182BHP की पावर मिलेगे आपको 6000RPM पे अगर हम टॉर्क की बात करते हैं 113NM की टॉर्क मिलेगे 4200RPM पे बात करेंगे माइलेज की तो इसमें आपको 21KMPL की माइलेज मिलती है जो की कंपनी किलिम करती है तो बहुत ही बड़िया माइलेज भी इसकी सो फ्रेंड्स ये था रिवीउ मारती सूजू की पलेनो डेल्टा विरियंट का रिवीउ आपने देखा ये रिवीउ अगर आपको अच्छा लगा हो जरू लाइक कीजिए इस वीडियो को और अभी तक हमारे चैनल को सस्क्राइब नहीं क्या तो प्लीज सस्क्राइब कर ल